श्याम संदेश, जिसमें श्री कृष्ण अपने मन की बात राधा जी के सामने अभिव्यक्त करते हुए कह रहे हैं कि जो होता निरत तप में मुक्ति की कामना से, आत्मार्थी है न कह सकते उसे आत्मत्यागी। जी से प्यारा जगत हित और लोक सेवा जिसे है प्यारी, सच सच्चा अवनी तल में आत्मत्यागी वही है। श्री कृष्ण कह रहे हैं राधा जी से कि हे राधे, जो इस संसार में मुक्ति की कामना से, यानी कि स्वयं की मुक्ति, अपना खुद की जो मुक्ति की कामना से जो संसार में कार्य करता है उसे आत्मार्थी कहते हैं। यानी कि संसार में दो प्रकार के मनुष्य हैं, एक तो है आत्मार्थी और एक है आत्मत्यागी। आत्मार्थी वो होता है जो संसार में स्वयं की मुक्ति के बारे में सोचता है, यानी कि वो जो भी कार्य करते हैं वो अपने अपनी आत्मा की मुक्ति के लिए कार्य करते हैं। परंतु श्री कृष्ण दूसरी ओर ये कह रहे हैं कि जो संसार के हित के लिए कार्य करते हैं, जिनको जो प्यारा यानी कि जगत हित जिनको प्यारा है, लोक कल्याण जिनको प्यारा है, लोक सेवा जिनको प्यारी है, वो आत्मत्यागी कहलाते हैं। यानी कि प्रत्येक व्यक्ति है वह संसार में खुद की मोक्ष मोक्ष की कामना ही करता है। हमने भी देखा है कि संसार में जो कुछ ही ऐसे विरले होते हैं जो बहुत बड़ा अपना जिगर रखते हैं और आत्मत्यागी कहलाते हैं। हमारे देश के जितने भी महापुरुष हैं जो कि आत्मत्यागी की श्रेणी में आते हैं, उन्होंने अपने स्वयं के बारे में न सोचते हुए पूरे संसार के बारे में सोचा। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि जो अपने स्वयं की मुक्ति की कामना को लेते हुए संसार के कर्म क्षेत्र में उतरते हैं वह आत्मार्थी कहलाते हैं, परंतु जो जिनको संसार प्यारा है, मानव कल्याण प्यारा है, वह आत्मार्थी कहलाते हैं। तो वो कह रहे हैं कि इस अवनी तल पर वही आत्मत्यागी है जिसने लोक सेवा और परोपकार की भावना को मन में लेते हुए कार्य किया है। इसी प्रकार की बात को वो आगे कहते हैं, जो हमारा सातवां पद है।